अस्सलाम अलेकुम आप सबको मेरी यूटूब चेनल में स्वागत है और मैं हो हास्या खातून आज मैं दिखाऊंगी दिगा के सबसे खास जगा न्यू दिगा न्यू दिगा 20 दिगा के प्रमुक परियतक स्थल और सबसे खुबसूरत जगाओं में से एक है न्यू दिगा 20 पुराने दिगा 20 से 2 किलमेटार की दूरी परिस्तित है और ये है दिगा गेट ये बीश अपनी नरम नरम रैड और प्राक्वित्रिक सुन्दरेता के लिए काफी फहमा से जो इसे दिगा में गुमने के लिए सबसे एच्ची जगा में से एक बनाती है ये खुबशुरत वीश आकरसक शुरियदाई और शुरियास्त के लिए भी पसित है जिसे सब्दों में वेक नहीं क्या जा सकता है लहराते समुंदर शुरस की सुनेरी किरणों की साथ देखना आपके जिन्दगी की सबसे खुबशुरत नमों में से एक होगा ये खुबशुरत वीश की ताइमिंग शुबा से लेकर साम तक दिन में कभी भी जा सकते है यहां वीश की साइड में बहुत बढ़ा बजार लगता है गर सजाने का बहुत शुंदर-शुंदर समान मिलता है पास में बहुत हुतेल है एजीली मिल जाएगा आप ओनलाइन में भी बुक कर सकते है और यहां आके ओफलाइन मी भुक कर सकते है जब आप दिगा के लिए जाओगी तो आप समुदरी स्नान के लिए एक अलग से द्रेश लेकर जरूर जाएए आप दिगा जाओगे और समुदरी स्नान नहीं किया तो आप भी क्या किया दिगा एक ऐसी जगा है इस जगा पे बच्चों से लेकर बुरे सभी एसके लोग अपनी फैमिली के साथ जा सकते हैं और यहां जाके इंज्जोई कर सकते हैं दिगा फैमा से समूतरी स्नान के लिए यहां लेहरो का स्फिट बहुत कम है इसलिए लोग नीदर होकर समूतरी स्नान कर सकते हैं आप लोग वीडियो को मत करना एं तक देखते रही है अकर आप लोगो के पास ताइम है तो दिगा गुमने के लिए जरूर जाए फैमिलि के और बेंगल नाम से जाना जाता है पत्षिन मंगाल के मेधनीपूर जीले में स्टिट है नियु दीगा दीगा रेलिस्टेशन से 10 से 15 मिनिट पैदल का रास्ता है आप लोग इरिक से में भी जा सकते हैं 10 रुपई का किराय लेते हैं हावरा से शुबा की ट्रेन से जा सकते हैं 10 बजे आपको दीगा उतार देंगे और पुरा दिन गूंग के सामकी से बजे का ट्रेन पकर के फिर हावरा के लिए आप वापस आ सकते हैं यहां खाने पीने के अभी बहुत सारा होटेल है और बहुत कम रेट में यहां पर खाना मिलता है आज में बहुत दूखी हूँ क्योंकि मेरी तवियत खराब है इसलिए मैं समुद्री सनान नहीं कर पाया मैं उपर से देख रही हूँ और लोग कितना एंजोई कर रहा है कास में भी तवियत चाही होता तो में भी उन लोग की तरह एंजोई करती है आपर लेकिन कोई बात नहीं मैंने पहले बार बहुत एंजोई क्या था इससे पहले मैं एक बार आई थी दिगा पे और इस बार को लेकर दो बार हो गया इंशालला अगर मेरा तवियत चाही रहा तो कर दो कर दो तो कर दो कर दो कि कीओ Beim दो झाल, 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 झाल.